तो आज का दिन Aryan Khan और शाहरुख खान के परिवार के लिए बहुत ज़रूरी है। बार बार Bail कैंसिल होने के बाद आज फिर से इस पर सुनवाई होगी। आज जिस कोर्ट में सुनवाई होने वाली है, सेशन कोर्ट रहेगा वो, और यहाँ पे उम्मीदें जताई जा रही हैं कि अब फाइनली Aryan को Bail मिल सकती है। आपको बता दें कि इससे पहले कोर्ट ने तीन बार Aryan की Bail को कैंसिल कर दिया है। आज की जो Bail की सुनवाई होनी है वो बहुत ज़रूरी इसलिए भी हो जाती है क्योंकि इस बार जो सतीश पहले लॉयर थे Aryan के, वो अब चेंज कर दिए गए हैं, उनकी जगह बदलाव हुआ है और अब नए लॉयर आए हैं। अब जो ये नए लॉयर आए हैं, इनकी खास बात ये है कि ये लॉयर वही है जिसने सलमान खान को हिट एंड रन केस में Bail दिलवाई थी और इस मामले में उनकी मदद की थी। कहीं ना कहीं इसको, इनको Bail दिलवाने में एक्सपर्ट भी माना जाता है, इनके लिए तमाम बातें भी होती रहती हैं और कहीं ना कहीं सतीश जी की जो अभी तक की परफॉर्मेंस रही, जो उन्होंने अभी तक की Aryan के लिए कामकाज किया, वो कहीं ना कहीं निराशाजनक था और शायद इसी से परेशान होकर शाहरुख ने यह फैसला लिया कि वे अपने वकील को बदलने वाले हैं। अब जो ये नए वकील हैं ये कितना अच्छा करते हैं ये आज पता लगेगा, क्योंकि अगर उनको Bail मिल जाती है Aryan को तो कहीं ना कहीं वकील की भी तरफदारी की जाएगी और अगर आज Bail नहीं मिलती है तो Aryan के लिए मुश्किलें बढ़ती जाएंगी और उनके लिए जो समय Jail में काटने का जो समय है वो और भी बढ़ता जाएगा। आपको बता दें कि Aryan काफ़ी परेशान हो चुके हैं Jail में और ये स्वाभाविक भी है क्योंकि एक तेईस साल का लड़का जो एक ऐशो आराम और लग्जीरियस लाइफ जीता हो, उसे अचानक से Jail की रोटी खानी पड़े, नीचे गद्दे पर सोना पड़े और बाथरूम सभी Jail वासियों के साथ शेयर करना पड़े तो कहीं ना कहीं परेशान परेशानी ज़रूर होगी। खैर, इन सारी बातों से अलावा जो आज के लिए बहुत ज़रूरी बात रहेगी वो ये कि क्या शाहरुख के बेटे फाइनली Jail से बाहर आ पाते हैं या अभी उन्हें और समय वहाँ पे काटना पड़ेगा।